निरोगी रहना तो सभी चाहते हैं और ये भी चाहते हैं कि हमें किसी तरह की कोई हेल्थ इशू ना हो, कोई समस्या ना हो और हम बुढ़ापे तक आराम से अपने जीवन को चला सकें। लेकिन ऐसा कर पाना सबके लिए संभव नहीं होता। आज हम आपके साथ ऐसी चार चीज़ें शेयर कर रहे हैं जिन्हें आप अगर पानी में भिगोकर इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो इससे बुढ़ापे तक आप दौड़ते रह सकते हैं। आपको हड्डियों की कमज़ोरी नहीं होगी, लीवर की कमज़ोरी नहीं होगी, किडनी से रिलेटेड समस्याएं नहीं होंगी, खून की कमी शरीर में नहीं होगी। ये ही कुछ ऐसी प्रमुख चीज़ें हैं जो कि अगर कमी इनकी शरीर में आने लग जाए तो शरीर कमज़ोर होने लग जाता है। तो शरीर को मजबूत रखना है तो इन चार चीज़ों का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। कौन सी है ये चार चीज़ें और कैसे इस्तेमाल करनी है, चलिए जानते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें और इसे सभी के साथ शेयर करें। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड डाइटिशियन और एक नेचुरोपैथ। आज आपके साथ आपके किचन में अवेलेबल ऐसी चार चीज़ों के बारे में बात करूंगी जिन्हें अगर आप भिगोकर खाना शुरू कर देते हैं तो ये आपकी हड्डियों को मजबूत करते हैं, जिससे आपके शरीर में कभी भी आपको दर्द की दिक्कत नहीं होती है और आपको चलने फिरने की कोई समस्या नहीं होती है। साथ ही साथ घुटने आपके कमज़ोर नहीं होते हैं, क्योंकि घुटने आजकल बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लगभग आप मान के चलें 40 की उम्र के आसपास तक आते आते तो घुटने जवाब दे जाते हैं और नीचे बैठना तक मुश्किल हो जाता है। तो अगर इन चार चीज़ों को आप भिगोकर खाएंगे तो इससे आपके घुटने मजबूत रहेंगे। साथ ही साथ ब्लड में जितनी भी दिक्कतें हैं, ब्लड नहीं बनता है या ब्लड की खराबी की दिक्कत है, कोई इन्फेक्शन है उसमें, तो उसको भी क्लियर करने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो चलिए एक एक करके इन चीज़ों के नाम के बारे में जानते हैं। सबसे जो पहली चीज़ है वो है किशमिश। सभी के घर में अवेलेबल रहती है, लेकिन इसे भिगोकर बहुत कम लोग खाते हैं। अगर आप ये नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि किशमिश के जितने फ़ायदे आपको यूं ही मुट्ठी भर के उठा करके खाने से मिलते हैं ना, उससे कहीं ज़्यादा फ़ायदे आप जब इसे भिगो कर खाते हैं तो उससे आपको मिलते हैं। सबसे पहला फ़ायदा इसका बताते हैं, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं इसके पोषक तत्व। किशमिश के अंदर मैग्नीशियम, पोटेशियम और आयरन की अच्छी मात्रा होती है। इसमें विटामिन ए भी पाया जाता है। तो जिन लोगों को भी आंखों की कमज़ोर रोशनी की समस्या है उन्हें किशमिश को भिगोकर इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाने में आपको काफ़ी मदद करती है। इसके अलावा अगर आपको फैटी लीवर की दिक्कत है या लीवर में किसी तरह का इन्फेक्शन है या फिर कमज़ोर लीवर की वजह से आपको खाना नहीं पचता है, गैस एसिडिटी की दिक्कत रहती है या फिर आपके शरीर में खून कम बनता है, खून की खराबी की दिक्कत है, तो ऐसे में किशमिश को भिगोकर खाना आपके लिए किसी रामबाण औषधि की तरह काम करता है। अगर आप किशमिश को भिगोकर खाते हैं तो सबसे पहला फ़ायदा है कि आपके लीवर को क्लींस करने और उसको मजबूत बनाने में बहुत मदद करती है। इसके अंदर पाए जाते हैं हेपेटोप्रोटेक्टिव तत्व, यानी कि लीवर को मजबूती देने वाले तत्व। इसीलिए जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो लीवर आपका मजबूत होता है।
अगला फ़ायदा इसका ये है कि ये किडनी के इन्फेक्शन को भी क्लियर करती है। अगर आपको किडनी में स्टोन की दिक्कत है या फिर आपको कहीं पर भी शरीर के अंदर कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा हो गया है, नसों में हो या किसी भी तरह का नसों में होने के बाद कई बार जैसे कि पित्त की थैली में कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा होने लग जाता है तो उससे भी पथरी बनने लग जाती है। तो ऐसे में किशमिश को भिगोकर खाना आपकी पित्त की पथरी के लिए भी फ़ायदेमंद है, साथ ही साथ किडनी की पथरी के लिए भी फ़ायदेमंद है। ये बॉडी के अंदर जितनी भी विषाक्तता है, जितनी भी गंदगी है, उसको क्लियर करने में काफ़ी मदद करती है। तो यहाँ पर आपने इस्तेमाल कैसे करना है, लगभग 10 से 12 आपने किशमिश लेनी है, जिन्हें रात को एक गिलास पानी के साथ भिगोना है। इसके साथ साथ तीन चीज़ें और भिगोनी है, वो क्या है वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन अगर वो तीन चीज़ें आपके पास नहीं भी हैं तो सिर्फ किशमिश को भिगोकर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आपको बेहद लाभ देगी। सुबह के समय में अगर आप सिर्फ किशमिश को भिगोते हैं तो सबसे पहले आपने इसका पानी जो रात को भिगो कर रखी है पानी पीना है और उसके बाद किशमिश को चबा कर खा लेना है। देखिए, ध्यान रखना है कि जब किशमिश को रात को भिगो कर रखेंगे तो उसे दो चार बार अच्छे से गुनगुने पानी से ज़रूर धुलेगा, क्योंकि इसको स्टोर करने के लिए काफ़ी सारे ऐसे प्रोडक्ट्स इस्तेमाल किए जाते हैं जिसकी वजह से ये ख़राब ना हो, जो कि हमारी हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। तो पानी से धुलकर ही हमेशा ड्राई फ्रूट्स को इस्तेमाल करना चाहिए। जब भी किशमिश को भिगोएं अच्छे से पानी से धुलकर भिगोएं और उस पानी का इस्तेमाल सुबह के समय में करें। चलिए अब जानते हैं ऐसी दूसरी चीज़ जिसका इस्तेमाल आपने करना है। दूसरी चीज़ है हरी मूंग, जिसे साबुत मूंग भी कहा जाता है। ये भरपूर मात्रा में प्रोटीन से भरपूर होती है, लेकिन ऐसा बहुत कम लोग करते हैं कि इसको आप भिगो कर खाएं। यानी कि सब्ज़ी बनाकर तो सभी लोग खाते हैं, यानी कि दाल के रूप में खाते हैं, लेकिन अगर आप इसको भिगो कर खाते हैं तो ये शरीर को शक्ति देने का काम करती है। अगर आपको थकान रहती है, कमज़ोरी रहती है, हड्डियों में दर्द रहता है, शरीर में सूजन रहती है, आंखों की रोशनी कमज़ोर हो गई है, या बाल बहुत झड़ते हैं, या कैंसर से बचना चाहते हैं, या फिर आपको लीवर को मजबूत करना है, तो ऐसे में हरी मूंग को आपको भिगोकर ज़रूर खाना चाहिए। ये आपके शरीर को ताकत देने का काम करती है। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, साथ ही साथ फाइबर होता है और विटामिन बी भी पाया जाता है, जो कि हमारे शरीर के लिए और ख़ासकर हमारे दिमाग के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो अगर आप हरी मूंग को भिगोकर खाते हैं तो इससे आपकी हड्डियां भी मजबूत होती हैं, शरीर में ताकत भी आती है और आपके शरीर में खून भी बनता है। हरी मूंग को भिगोकर जो पानी होता है उसका इस्तेमाल, जैसे कि मैंने बताया किशमिश को उसके साथ ही आप भिगोएंगे तो एक चम्मच आपने उसमें हरी मूंग भी भिगोनी है। अगले दिन सुबह जब किशमिश लेंगे तो उसके साथ साथ हरी मूंग को भी चबाकर खाना है और साथ में इसके साथ जो पानी किशमिश वाला और मूंग की दाल का होगा उसको भी आपने पीना है। ये उन लोगों के लिए भी बेहद फ़ायदेमंद होता है जिन्हें डायबिटीज़ की समस्या है। लेकिन वहीं आपको बताती चलूँ कि अगर आपका डायबिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो ऐसे में आपने किशमिश नहीं इस्तेमाल करनी है। आप सिर्फ मूंग एक चम्मच लेंगे, उसे पानी से धुलें, एक गिलास पानी के साथ भिगो कर रख दें, अगले दिन सुबह उस पानी को पी लें और साथ में मूंग को भी चबा कर खा लें।
ऐसा करने से आपका डायबिटीज़ कंट्रोल में आता है, पैनक्रियाज एक्टिवेट होती हैं, शरीर में इंसुलिन नियंत्रित रहता है, ग्लूकोज की मात्रा कम होती है। हमारे किचन में ऐसी बहुत कम चीज़ें हैं जिनके अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हों, लेकिन हम बहुत खुशकिस्मत हैं कि उनमें से एक बहुत सस्ती सी चीज़ भी ऐसी है जिसके अंदर ये इंग्रेडिएंट पाया जाता है। हम बात कर रहे हैं अलसी के बारे में, जिसे फ्लैक्स सीड्स भी कहा जाता है। इसके अंदर भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, जो कि चाहे हमारी स्किन हो, चाहे हमारी हड्डियां हो, चाहे हमारे बाल हो, हर किसी के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। तो साथ ही साथ यानी कि किशमिश, मूंग और साथ में अलसी, ये तीसरा इंग्रेडिएंट है हमारा, जिसको आपने उस गिलास के पानी में भिगोकर रखना है। तो एक चम्मच आपने अलसी को भी एक दो बार पानी से धुल लेना है और उसके बाद इसी गिलास के अंदर डाल करके भिगोकर रख देना है। अलसी में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है और ये आपके हाई कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करती है। अगर नसों में किसी तरह का ब्लॉकेज है या हार्ट ब्लॉकेज से आप परेशान हैं तो ऐसे में अलसी भिगोकर खाना आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद रहता है। इसके अलावा जिनके शरीर में बी ट्वेल्व की कमी है तो उनके लिए भी अलसी को भिगोकर खाना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो आप अलसी का सेवन भी ज़रूर कीजिएगा। वहीं मैं आपको बताती चलूँ, जैसे मैंने आपको एक दो तीन करके ये इंग्रेडिएंट बताए हैं, मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं फिर बाद में कि मेरे पास ये वाला इंग्रेडिएंट नहीं है तो हम क्या करें। तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी एक इंग्रेडिएंट नहीं है तो आप उसको स्किप करके दूसरे इंग्रेडिएंट के साथ जा सकते हैं, उसके बेनिफिट्स ले सकते हैं। जैसे कि सिर्फ किशमिश का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, सिर्फ मूंग का इस्तेमाल भी किया जा सकता है और सिर्फ अलसी का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। अब हम बात करेंगे हमारे चौथे इंग्रेडिएंट के बारे में। चौथा इंग्रेडिएंट बहुत ही आ, मतलब आप कह सकते हैं कॉमन है, जो कि हमारे खाने में अक्सर इस्तेमाल होता है और बहुत कम लोग इसके बेनिफिट्स को जानते हैं। देखिए, हम बात कर रहे हैं मेथी के बीज के बारे में, यानी कि मेथी के दानों के बारे में। मेथी के दानों में भरपूर मात्रा में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो बॉडी को डिटॉक्स भी करते हैं, जोड़ों के दर्द में भी आराम देते हैं, यूरिक एसिड को कंट्रोल करते हैं, डायबिटीज़ की समस्या में आपको काफ़ी लाभ देते हैं। इसके अलावा जोड़ों के दर्द की सूजन को तो कम करते ही हैं, लेकिन इनडाइजेशन की दिक्कत को भी दूर करते हैं। तो अगर आप एक चम्मच मेथी दाना भी इसके अंदर भिगो देते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि जो चीज़ें हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो चारों काफ़ी पावरफुल इंग्रेडिएंट हैं। अगर आप इनका इस्तेमाल करते हैं, इन्हें भिगो कर इस्तेमाल करते हैं, इनका पानी पीते हैं, इन्हें चबा कर खाते हैं और सिर्फ महीने में दो हफ्ते के लिए चबा कर खाते हैं या भिगो कर रखते हैं इनको, और सिर्फ दो हफ्ते के बाद दो हफ्ते के लिए स्किप कर देते हैं, तो भी ये आपके शरीर को फ़ायदा देते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप पूरे महीने इनको भिगो कर खाएँ। अगर आप एक स्वस्थ व्यक्ति हैं और सिर्फ इनके बेनिफिट्स लेना चाहते हैं तो पंद्रह दिन के लिए इनको भिगो कर खाएँ और इनका पानी पिएँ। और अगर आपको कोई समस्या है, जैसे कि डायबिटीज़ की दिक्कत है या फिर आपको जोड़ों में दर्द रहता है या फिर शरीर में किसी तरह के मल्टीविटामिन्स की कमी है, तो ऐसे में आप इसे महीने भर तक भिगो कर खाएँ और इनको चबाकर इस्तेमाल करें, पानी को पिएँ, तो इससे आपको काफ़ी बेनिफिट्स मिलते हैं। अब कुछ लोग यहाँ सवाल करेंगे कि हम चबा कर नहीं खा सकते हैं, सिर्फ पानी पी सकते हैं। तो बेनिफिशियल तो आपके लिए वो भी रहेगा कि आप पानी पी लीजिए, लेकिन अगर चबा कर खा लेते हैं तो आपको बेनिफिट्स ज़्यादा मिलते हैं।
वहीं आपको जिन लोगों को भी डायबिटीज़ की दिक्कत है, सिर्फ किशमिश को छोड़कर मूंग भी आपने इस्तेमाल करनी है, मेथी भी इस्तेमाल करनी है, अलसी भी करनी है, आपको इसका पानी भी पीना है और साथ में चबाकर भी खाना है। इससे आपको डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में काफ़ी मदद मिलती है। ये चार ऐसे इंग्रेडिएंट हमारे किचन के अंदर है जिनका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आप हड्डियों के जोड़ों के दर्द से भी बच सकते हैं, यूरिक एसिड के बढ़ने की जो समस्या है उससे भी बच सकते हैं, किडनी लीवर को मजबूत कर सकते हैं, खून की खराबी को रोक सकते हैं, आँखों की रोशनी बढ़ा सकते हैं और भी ढेर सारे बीमारियों से बच सकते हैं और अपने शरीर को निरोगी बना सकते हैं। तो आज की ये जानकारी, ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरी आप लोगों से एक छोटी सी शिकायत है कि आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन उसे शेयर नहीं करते हैं और लाइक नहीं करते हैं। और सबसे ज़रूरी बात जिससे मुझे ये पता चलता है कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है, जानकारी पसंद आती है तो कमेंट भी ज़रूर करें ताकि मुझे ये पता चले कि आपको वीडियो, ये हमारा कंटेंट कैसा लग रहा है। अगर पसंद आता है तो ज़रूर सबके साथ शेयर करें। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye, नमस्कार।